पूरे देश में केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए कृषि कानून के विरोध का दौर जारी है। कई किसान संगठन दिल्ली में डटे हुए हैं। केंद्र सरकार अपने कारपोरेट मित्रों के हाथों में कृषि व्यवस्था को सौंपने पिछले महीनों में तीन काले कृषि बिल को संसद में बिना कोई चर्चा किए बिल पास करवा लिया। किसान विरोधी बिल होने से देश के कई किसान संगठनों ने इस कानून का अलग अलग राज्यों में विरोध करने के बाद अब दिल्ली में डटे किसानों के समर्थन में किसान कानून को वापस करने की मांग कर रहे हैं। किसान संगठन के साथ ट्रेड यूनियन, युवा संगठन, सामाजिक संगठन सहित राजनीतिक पार्टी विरोध कर रही है। संयुक्त ट्रेड यूनियन के देशव्यापी आह्वान पर आगामी 14 दिसंबर को एक दिवसीय शांतिपूर्ण धरना घंटाघर चौक में करेंगे। एटक के जनरल सेक्रेटरी हरिनाथ सिंह ने तिलक भवन में पत्रकार वार्ता आयोजित कर कहा कि केंद्र सरकार तीन काला कानून लाई है, जो किसान विरोधी है। बड़े उद्योगपतियों के हाथ देश की अर्थव्यवस्था सौंपने की योजना बनाई जा रही है। इससे आम लोगों को आने वाले समय में परेशानियां होगी। कृषि कानून के विरोध में 14 दिसंबर को धरना प्रदर्शन कर अपना विरोध दर्ज कराएंगे। प्रेस वार्ता में इंटक नेता दीपेश मिश्रा और श्री रजक मौजूद रहे।
चौदह तारीख को पूरे देश भर में KISAN ANDOLAN धरना देगा और उसके समर्थन में चौदह तारीख को सक्रिय समर्थन के लिए पूरे राज्य में हर जगह धरना प्रदर्शन किया जाएगा शांतिपूर्ण तरीके से। उसी के कड़ी में कोरबा जिले में भी चौदह तारीख को ग्यारह बजे दिन से दो बजे दिन तक बाबा साहब अंबेडकर जी के प्रतिमा के पास घंटाघर में कोरबा में धरना दिया जाएगा और उस धरना में सभी लोगों को आमंत्रित किया जा रहा है। राजनीतिक दल, सर्व सर्वदल, सर्व संगठन, छात्र, व्यवसायी, नौजवान, बुद्धिजीवी, कलाकार, ये सारे लोगों को आमंत्रित किया जा रहा है कि आप सादर आमंत्रित हैं। किसान भाइयों के, देश के अन्नदाता किसान भाइयों को बचाने के लिए इस आंदोलन में सक्रिय भागीदारी के लिए आप घंटाघर में इसी समय में आप आए और कोविड नाइन्टीन के नियमों को तहत आप मास्क लगा के आइए और व्यक्तिगत दूरी बना के रहे, ये हम अपील कर रहे हैं आपके माध्यम से। और घंटाघर में हम लोग चौदह तारीख को मिलेंगे सब लोग। का है एकटा का नहीं, सभी सेंट्रल ट्रेड यूनियन, दस ट्रेड यूनियन के लोगों ने कॉल कर दिया है। सारे संगठन के लोग रहेंगे, कम या ज़्यादा सभी लोग रहेंगे। सारे राजनीतिक दल जिसे हमारे यहाँ कांग्रेस सत्ता में है, कांग्रेस जैसे कामरेड रजक ने कहा कि माननीय राजीव गांधी जी ने कहा, राहुल गांधी जी ने कि हमारी पार्टी समर्थन करती है। पहले भी माननीय सोनिया गांधी जी ने कह दिया है, भूपेश बघेल साहब माननीय मुख्यमंत्री जी कह चुके हैं। इसीलिए हम चाह रहे हैं कि चाहेंगे कि उनका सर्व संगठन यहाँ रहेगा, आएगा।
MEDIA4SUPPORT के लिए संतोष अग्रवाल के साथ ममता साहू की रिपोर्ट।